नमस्कार दोस्तों, INNOVATORSADDA में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे, अपना बिल्कुल ध्यान रख रहे होंगे इस कोविड की सिचुएशन में। चलिए आज हम लोग एक नए टॉपिक के साथ हैं जो कि Tablet, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके university exam से लेके आपके Competitive exams, चाहे GPAT हो, चाहे NIPER हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, आपका PHARMACIST एग्जाम हो, each and every exam it is going to come. So INNOVATORSADDA आपको क्यों फॉलो करना चाहिए, ये थोड़ा सा मैंने कुछ डिस्क्रिप्शन दिया हुआ ताकि आप you can maximum utilize this channel. Now coming on the tablet section. So tablet के बारे में जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं उन्हें तो बेसिक समझना चाहिए। अपार्ट फ्रॉम that जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं या जो थर्ड ईयर में है, जो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं एग्जाम के लिए, Competitive exams के लिए, definitely they should go with that topic. So सबसे पहले we are going to understand about the concept of tablet. जो आप लोग रटा रटाए चीजें समझते हो उसको हम लोग नहीं समझेंगे। So basically if you go through the definition of tablet, it's a solid unit compressed dosage form. Here four keywords are given. We have to understand the meaning of these keywords. Solid means what? It's a solid dosage form. If you go for the classification, सबसे पहले हम लोग dosage form के बारे में थोड़ा समझते हैं। देखिए जो dosage form होती है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, ये बेसिकली क्या होती है, आप सिंपली कह सकते हो these are formulations. So dosage form एक ऐसी फॉर्म होती है जिसमें हम किसी दवा को इजिली एडमिनिस्टर कर सकते हैं, इजिली इंटेक कर सकते हैं। जैसे ही आप देख रहे हैं Tablet, अगर मान लीजिए ये पैरासीटामोल की Tablet हो, मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं पीसीएम Tablet, अगर खाली पैरासीटामोल दे दिया जाए तो you can not easily take it, but if you are making it like a tablet, so definitely in a very easy manner you are going to take. So dosage form का मतलब ऐसी फॉर्म जिसमें किसी डोज को बना देना ताकि वी कैन इजिली इंटेक। तो अब जैसे अगर हम पैरासीटामोल का एग्जांपल लें तो उसमें दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा एक्टिव इंग्रेडिएंट, थोड़ा बेसिक से मैं समझा रहा हूं तो आप लोग वीडियो लंबी हो जाएगी तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज आपकी है एक्सिपिएंट्स। Got the point? ये जो एक्टिव इंग्रेडिएंट, अब जैसे suppose we are taking, we have taken the example of paracetamol. So paracetamol की जो Tablet होगी, अगर मान लीजिए 500 mg है तो डोज कितना है 500 mg। अपार्ट फ्रॉम दैट कभी आप इसको वे करना, अगर आपके पास बैलेंस छोटा है या फिर आप लैब में अगर देख रहे हो तो you will get the weight of 650 mg around. So what this extra 150 is there, what it means, this is excipient. Got the point? अब इस एक्सिपिएंट का मकसद बहुत सारा हो सकता है कि बल्क को बढ़ाना हो, डिसइंटीग्रेशन टाइम को कम करना हो, फ्लो प्रॉपर्टी को बढ़ाना हो, so there can be different different excipients and they are having the different role. Got the point? So basically इस डोसेज फॉर्म में जो हम पढ़ने जा रहे हैं उस डोसेज फॉर्म में एक एग्जांपल हमने कौन से लिया है, Tablet. सो डोसेज फॉर्म के क्लासिफिकेशन में if you go through that, solid dosage form is there, liquid dosage form is there, semi solid dosage form is there. तो अब हम समझते हैं Tablet को, अब हम समझ पाएंगे बेहतर कि डोसेज फॉर्म क्या है। सो Tablet क्या है exactly? Tablet is a dosage form. कौन सी डोसेज फॉर्म है हम लोग यहां पे समझ पाएंगे। Which type of dosage form is there? Solid dosage form, because it's solid in nature. आपको दिखते आप इसलिए इंटेक कर सकते हो। यहां पे एक वर्ड लिखा हुआ है unit dosage form. What this unit means? Means it is coming inside a single individual dose. अलग अलग देखिए, अब यहाँ पे Tablet जो आप देख रहे हो ये Tablet अलग अलग Tablet है ना, हर बार आपको एक एक डोज के फॉर्म में है। सो इट्स अ यूनिट. और तीसरा वर्ड लिखा हुआ कंप्रेस्ड। अब इस Tablet ये पहले पाउडर रहा होगा, डेफिनेटली पहले पैरासिटामोल का पाउडर था, इसको अपने मशीन से पंच करके किसमें फॉर्म में कर दिया, Tablet के फॉर्म में। सो इट्स अ कंप्रेस्ड, मतलब कंप्रेस कर दिया आपने उसको। और क्या है ये, dosage form. So now I think this definition is very clear. Tablet is a solid unit compressed dosage form. ठीक है, चलिए अब समझते हैं कि ये डोसेज फॉर्म आया तो इसके एडवांटेज क्या, हमें फायदा क्या मिलने वाला। Why tabletdosageform, why not ointment, why not injectables, why we have came up with this tablet. ठीक है, तो बहुत सारे एडवांटेज आपको बहुत सारी किताबों में मिल जाएंगे, लेकिन जो बेसिक चीजें हैं आपकी समझ को विकसित करने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। सो यहाँ पे यूनिट डोसेज फॉर्म, मैंने यहाँ पे यूनिट वर्ड को समझा दिया आपको, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको मिल रहा है ग्रेटेस्ट डोज प्रिसीजन। जितनी डोज आपको बॉडी में चाहिए उतनी ही डोज। मान लीजिए अगर 500 mg डोज चाहिए तो इस Tablet में आपने 500 mg फिल करके Tablet कंप्रेस कर दी, सो डोज आपका बहुत प्रिसाइज है। लेकिन अगर वही सिरप आप यूज करेंगे तो उसमें लिखा रहता है कि you have to use by one spoon. अब किसी का स्पून दो, दो एम एल का भी घर पे हो सकता है, पांच एम एल का भी हो सकता है, तो वहां पर डोज की एक्यूरेसी बहुत ज्यादा नहीं होता है। इसलिए आप देखते हो कि जो कैप होती है उसमें एक ऊपर से कैप होता है और मार्किंग होती है टू एम एल, फाइव एम एल, ठीक है, डोज को एक्यूरेसी करने के लिए। लेकिन Tablet के केस में ऐसा नहीं है, डोज एक्यूरेटली जाता है, पांच सौ एम जी है तो पांच सौ एम जी ही जाएगा। दूसरा इसका एडवांटेज का आपको दिखता है टैम्पर प्रूफ, इसमें ज्यादा छेड़छाड़ आप नहीं कर सकते कर सकते Tablet में, कोई चीज मिक्स नहीं है। आप Tablet तोड़ के तो कुछ इसमें मिक्स नहीं कर दोगे आप। सो नो एडल्ट्रेशन और मिक्सिंग इज पॉसिबल, इसी को बोलते हैं टैम्पर प्रूफ। किसी दवा को जब छेड़छाड़ नहीं कर पाए हम, उसमें कुछ अल्टरेशन नहीं कर पाए, that is called as tamper proof dosage form. Got the point? Next we are going on the CR. CR का मतलब होता है कंट्रोल्ड रिलीज। जो फर्स्ट ईयर के बच्चे होंगे शायद अभी नहीं समझ पाए इसको, लेकिन जो फाइनल ईयर के बच्चे होंगे वो समझ जाएंगे कंट्रोल रिलीज। देखिए हम लोग एक प्लाज्मा प्रोफाइल कंसेंट्रेशन प्रोफाइल से समझते हैं हम लोग। यहां पे आपकी मान लीजिए टाइम है, यहाँ पे आपके मान लीजिए कंसंट्रेशन, कोई दवा आप खाते हैं बॉडी में तो टाइम के साथ साथ कंसंट्रेशन बढ़ती है। तो मान लीजिए ये कंसंट्रेशन यहाँ जीरो से चली, फिर क्या हो रही है, यहाँ पे देखिए कंट्रोल्ड हो गई। अब ये वाला फेज और ये वाला फेज, डोसेज फॉर्म आपने लिया, पहले एब्जॉर्ब हुई, फिर मैक्सिमम पीक पे पहुंची, फिर उसके बाद एक लेवल पे मेंटेन हो गई, तो इसको बोलते हैं कंट्रोल्ड हो गई। जैसे कि आप लोग कौन सी एग्जांपल, बेस्ट एग्जांपल क्या देखते हो, आईवी ड्रिप। जब आप किसी को कहते हैं ना गांव में कि ग्लूकोज चढ़ रहा है, लेकिन एक्चुअली में क्या होता है, वो डेक्सट्रोज होता है फाइव परसेंट या सलाइन होता है नॉर्मल। सो जो ग्लूकोज की ड्रिप लगती है हमें, वो आपकी क्या है, कंट्रोल रिलीज का एक एग्जांपल, बहुत बढ़िया। उसके अलावा एक वर्ड आप देख रहे हो एसआर। एसआर का मतलब होता है सस्टेन्ड रिलीज। सस्टेन्ड, आप स्क्रीन पे मत जाइए, बहुत ज्यादा लिपा पोती हो गई है, इसमें मत जाइए, आप वर्ड को समझिए, सस्टेन्ड रिलीज। तो ये जो प्रोफाइल मैंने बनाई थी, अब अब इसी में अगर मान लीजिए कंसेंट्रेशन और टाइम पे बनाना हो तो इस तरीके से दवा जाएगी, पीक होगी, फिर ये जो टाइम है बहुत ड्यूरेशन ऑफ एक्शन बढ़ जाएगा, इसका बहुत लेंदी हो जाएगा। मींस यहाँ पे क्या हो रहा है कि कांस्टेंट नहीं हो रहा, लेकिन ड्यूरेशन एक्शन सस्टेन हो जा रहा है इसका, बहुत लंबे समय तक दवा काम कर रही है। तो it is example of sustained release. तीसरा वर्ड लिखा हुआ एंटरिक कोटेड। तो आप कभी देखना एक कैप्सूल आता है ओमेप्राजोल का, ठीक है, इस तरीके से कैप्सूल होता है ओमेप्राजोल, ओमेप्राजोल। आप बताइएगा कि what is the category of this omeprazole, क्या ये प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है या फिर दूसरी कोई कैटेगरी है, ठीक है, या फिर डिलेड रिलीज। तो ये सारे टैबलेट्स के डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज आती हैं, समझ गए आप। केमिकली और माइक्रोबायोलॉजिकली स्टेबल, क्यों? क्योंकि यहाँ पे वाटर की कोई जरूरत नहीं है। जहां पे वाटर का इन्वॉल्वमेंट हो जाता है वहां पे माइक्रोबियल ग्रोथ होने के चांसेस ज्यादा होते हैं और किसी चीज के डिग्रेड होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। So it's a dry state, ये ड्राई स्टेट में है। सो यहाँ पे केमिकली भी स्टेबल है और माइक्रोबायोलॉजिकली भी स्टेबल है ये। लेकिन किसी भी डोसेज फॉर्म के एडवांटेज के साथ साथ कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं। जैसे एक और एडवांटेज आप कह सकते हो कि Tablet इजिली आपने स्ट्रिप से निकाला और इजिली इंटेक कर लिया। So it is very easy to take. Injection आप अकेले नहीं लगा सकते, लेकिन Tablet आप इजिली इंटेक कर सकते हो। Got the point? लेकिन जैसे बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, जैसे बुजुर्ग हैं, तो उनमें Tablet कैसे, वो तो निगल ही नहीं पाएंगे उसको। तो कुछ अभी हम लोग थोड़ा देखते हैं कि इस, इसके साथ क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। Can not be used in emergency. अब कोई बंदा इमरजेंसी में है, अनकॉन्शियस है, जिसको कहते हैं बेहोश स्थिति में है, अनकॉन्शियस। सो उस पेशेंट को जब उसका मुंह ही नहीं ओपन हो रहा है तो आप कैसे Tablet उसको खिला सकते हो? वहां पे आपके पास एक मीडियम बचता है, इंजेक्शन आप लगाते हो। देखते हो जो लोग अनकॉन्शियस होते हैं, बेहोश कंडीशन में होते हैं, फेंट कंडीशन में होते हैं, we are going to use injection. Understand? Low bioavailability, क्यों लो बायोअवेलेबिलिटी होती है? अब अब थोड़ा देखो, Tablet पढ़ने के साथ साथ हमें concept भी समझना पड़ेगा। अब मैं एक किनारे आपको यहाँ पे लिख रहा हूं बायो अवेलेबिलिटी। बायोअवेलेबिलिटी का मतलब होता है कि किसी भी डोसेज फॉर्म को हमने खाया, उसके बाद जहां पे उसको काम करना है उसको बोलते हैं साइट ऑफ एक्शन।
ठीक है, मान लीजिए इसे ब्रेन में काम करना है, तो जहां पे उसको काम करना वहां पे how much concentration it is going to reach, that is called as bioavailability. जैसे मान लीजिए हमने खाया 100 mg, लेकिन यहां पे पहुंचते पहुंचते 80 mg ही पहुंची, तो बायोअवेलेबिलिटी कितनी हो गई, 80 डिवाइडेड बाई 100, तो 80% के करीब ये हो गई, इंटू 100 करोगे तो 80% हो गई। यानी कि दवा हमने खाई 100 mg dose, लेकिन पहुंची कितनी, 80 mg। तो जो जो साइट ऑफ एक्शन वहां पे दवा कितनी पहुंच रही, that is called as bioavailability. Got the point? अब इनमें बायोअवेलेबिलिटी कम होने का रीजन क्या है, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म। ये लिख लीजिए, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म। आप ये इस पे जो लिखा है ढेर सारा, इस पे मत जाइए, आप concept को समझिए। फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म का मतलब होता है आपने ओरली किसी दवा को इंटेक किया, अब वो दवा एब्जॉर्ब होगी, डिस्ट्रीब्यूट होगी, मेटाबोलाइज होगी, फिर उसके बाद एक्सक्रीट आउट होगी। तो लीवर के थ्रू मेटाबोलाइज हो जाती है, तो लीवर में कुछ दवा लॉस हो जाती है। अगर हम ओरली दे रहे हैं तो दवा लॉस हो जाएगी वहां पे, तो बायोअवेलेबिलिटी वहां पे कम होगी, जितनी पहुंचनी चाहिए दवा उतनी नहीं पहुंचेगी। बीटर टेस्ट, अब कोई दवा बहुत कड़वी है तो अब उसका क्या करोगे आप, तो ऐसी दवाओं को क्या करते हैं हम लोग, अब आप बताइएगा, मैं आपको दो सोल्यूशन बता के जा रहा हूं। या तो हम कोटिंग कर देंगे, जो Tablet है उसके ऊपर शुगर कोटिंग कर दी हमने तो मीठी लगेगी Tablet आपको, या फिर उस जो Tablet थी उसके उसके जो ग्रेन्यूल्स आपने बना दिए उसको कैप्सूल में फिल कर दो, छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स। अब ये कैप्सूल आपको बचाएगा, बेटर कड़वी नहीं लगेगी आपको, ठीक है। तो ये सोल्यूशन कुछ हो गए। Slow onset of action, tablet खाते हो टूटेगी, फिर बॉडी में ब्लड में आएगी, फिर वो एक्शन साइट ऑफ एक्शन पर पहुंचेगी, फिर काम करना स्टार्ट करेगी। जैसे मान लीजिए अस्थमा का पेशेंट है, अस्थमा अटैक आया आपके पास, ठीक है, अब उस पेशेंट को तुरंत चाहिए, तो इसीलिए वहां पे Tablet नहीं खिलाते, वहां पे इनहेलर्स यूज करते हैं हम लोग, ताकि वो तुरंत लंग्स में इनहेल हो और उसकी जिंदगी को बचाया जा सके। Tablet खिलाओगे पंद्रह मिनट में निकल लेगा वो। सो यहाँ पर Tablet आप नहीं खिला रहे हो, समझ रहे हो, तो ये इसके डिसएडवांटेज कुछ हो गई। सो, उम्मीद करता हूं कि आपको कुछ चीजें नई सीखने को मिली होंगी, थोड़ा सा आपको सीखने को मिला होगा। अब समझते हैं हम लोग कि कंपोनेंट्स एक Tablet में होता क्या है। जो Tablet आपको बड़ी बड़ी सी दिख रही है, जो पैरासीटामोल की Tablet आप खाते हो, उसके अंदर क्या होता है। सो, आपको पहले ही मैंने बताया ये क्या है, dosage form, dosage form, got the point. और उसमें दो चीजें मैंने बताई, एक्टिव इंग्रेडिएंट और स्पेलिंग यहां ऊपर लिखी हुई है, आप चेक कर लेना, मैं अभी थोड़ा फटाफट बना रहा हूं ताकि वीडियो जो है बहुत लंबी ना बने। उसके अलावा एक्सिपिएंट्स, ठीक। अब एक्टिव इंग्रेडिएंट जैसे मैंने suppose we have taken the example of paracetamol, so यहां पे पैरासीटामोल एक्टिव एक्सिपिएंट क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये क्या है, एंटीपायरेटिक, बुखार उतारने की दवा है ये, बुखार रिड्यूस करने के लिए, टू रिड्यूस द फीवर।
सो इसमें मेन दवा कौन है? पैरासीटामोल, इसलिए उसको बोलते हैं एक्टिव इंग्रेडिएंट, यानी कि ऐसा कंपोनेंट जो असर दिखाए। और ये जो एक्सिपिएंट होती है असर नहीं दिखाते। अब जैसे अगर इनका ओवरऑल पूछा जाए तो ये बल्क बढ़ाते हैं। अगर सोच लीजिए 500 एमजी की Tablet होती तो 500 एमजी आपको थोड़ा सा होता तो आप उसको इजीली इंटेक नहीं, लेकिन उसको साढ़े छह सौ सात सौ एमजी बना दे रहे हैं तो आप Tablet के फॉर्म में तो इजीली आप उसको स्ट्रिप से निकाल के खा पा रहे हो, इंटेक कर पा रहे हो, तो बल्क आप बढ़ाया जा रहा है। लेकिन अगर इंडिविजुअली देखा जाए तो इसमें कई सारे कंपोनेंट एक्सिपिएंट होते हैं, डाइल्यूएंट्स, डिसइंटीग्रेंट्स, लुब्रिकेंट्स, ग्लाइडेंट्स, बाइंडर्स, इन सभी का अलग अलग मकसद होता है। उसके अलावा कलरिंग एजेंट, फ्लेवरिंग एजेंट, ये सब चीजें होती हैं, ठीक है। जो हमारे एग्जाम में पूछा जाता है वो हम डिस्कस करेंगे। डाइल्यूएंट क्या होता है, इसको फिलर्स भी बोलते हैं, ये बल्क बढ़ाने का काम करता है, Tablet को बड़ा बना देता है ये। डिसइंटीग्रेंट, Tablet खाओगे तो पेट में टूटनी चाहिए, तो तोड़ने के लिए कुछ तो इंग्रेडिएंट उसमें चाहिए होगा, तो डिसइंटीग्रेंट ब्रेक करने का काम करते हैं। लुब्रिकेंट ग्लाइडेंट क्या करते हैं, फ्लो प्रॉपर्टी को बढ़ाते हैं। जब आप Tablet कंप्रेस करने जाते हो तो कुछ मटेरियल डाई में स्टिक हो जाता है या कुछ हॉपर्स में स्टिक हो जाता है जहां से आप प्रोडक्ट को डाल रहे हो। ये जैसे हॉपर है और यहाँ पे आया और यहाँ पे मशीन पे आप पंच कर रहे हो, तो अगर यहाँ पे स्टिक हो जाएगा तो यहाँ पे छोटी बड़ी Tablet बनने लगेंगे, डोज एक्यूरेसी नहीं रह जाएगी, ठीक है। चलिए हम लोग इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं, सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है आपसे। Now coming on the first, diluents, इसी को बोलते हैं फिलर्स। जब आपके एग्जाम में आए डाइल्यूएंट्स या फिलर्स तो आपको समझ लेना है। अगर एक पूछा जाए कि इसका मकसद क्या होता है, तो इसका मकसद होता है Tablet के बल को बढ़ा देना। जैसे 500 mg है तो अब आपने साढ़े छह सौ एमजी बना दिया, 650, तो Tablet का साइज थोड़ा बढ़ गया, तो आप इजीली इसको इंटेक कर सकते हो। अब इसके एग्जाम्पल बहुत पूछे जाते हैं और इसके ब्रांड नेम बहुत पूछे जाते हैं, तो वो आपको याद होना चाहिए। जैसे कैल्शियम कार्बोनेट, अब जहां जहां एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है वो भी बताता चलूंगा। कैल्शियम कार्बोनेट का एग्जाम्पल, एग्जाम्पल किसका है, डाइल्यूएंट का। ये कैल्शियम कार्बोनेट कहाँ यूज होता है, टूथपेस्ट में ज्यादा यूज होता है। जो टूथपेस्ट आप दांत घिसने के लिए यूज करते हो ना टूथपेस्ट, उसमें होता है कैल्शियम कार्बोनेट जो सफेद सा होता है। Calcium phosphate dibasic, microcrystalline cellulose, cellulose microcrystalline, microcrystalline cellulose MCC बहुत ही कॉमन इंग्रेडिएंट है। सो एमसीसी इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, ये पूछा जाता है। अब ये जो एवी सेल, इमोसेल, ये इसके ब्रांड नेम है, ये याद रखिए, कभी-कभी इसके ब्रांड नेम पूछ दिया जाता है कि एवीसिल, तो आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, उसमें आपको चुनना पड़ेगा कि एवीसिल किसको कहते हैं, माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज को। Avicel is a brand name, Emosil is a brand name for microcrystalline cellulose. ये डायरेक्टली कंप्रेसिबल मटेरियल होता है। देखो थोड़ा सा एक आइडिया आपको दे देता हूं मैं। जब हम लोग Tablet बनाते हैं तो तीन तरीके अपनाते हैं। एक है डायरेक्ट कंप्रेशन, ऐसे सब्सटेंस सारे पाउडर्स को एक्टिव एक्सिपिएंट को मिलाया हमने, फिर मशीन में कंप्रेस कर दिया। दूसरा होता है वेट ग्रेनुलेशन, वेट ग्रेनुलेशन। तीसरा होता है ड्राई ग्रेनुलेशन, ग्रेन्युलेशन। अब इनके मकसद अलग अलग हो सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में आपको बनाऊंगा, ठीक है। तो यहां पे अब अब डायरेक्ट कंप्रेशन किसका करोगे, ऐसे मटेरियल जो डायरेक्टली कंप्रेस हो। अब टैल्क है, बहुत ही बारीक होता है, बहुत ही फाइन होता है, उसको कंप्रेस नहीं कर सकते आप। सो आपको अब यहां पर डेक्सट्रेट्स, जैसे इसका ब्रांड नेम क्या है, इमडेक्स के नाम से आता है। ये ब्रांड नेम बड़ा इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क्स कर लीजिए। जैसे स्टार्च, स्टार्च देखिए ये ऐसा इंग्रेडिएंट है ना, ये बाइंडर के तौर पे भी यूज होता है, फिलर के तौर पे भी। कुछ आपको ऐसे एक्सिपिएंट मिलेंगे जिनका मल्टीपल रोल देखने को मिलेगा, जैसे टैल्क है, अभी दिखाऊंगा आपको। तो स्टारेक्स 1500 के नाम से भी, स्टार्च 1500 के नाम से भी आता है ये। This is a brand name. Sugar, sugar भी अवेलेबल होती है किसके लिए, बल्क बढ़ाने के लिए। तो इसका नाम क्या होता है, Nutab Dipac. Nutab Dipac is a brand name of sugar, या फिर कोटिंग सॉल्यूशन के नाम से भी ये आता है। कोटिंग क्या होता है ये, स्प्रे ड्राइड लैक्टोज। अब ये डायरेक्ट कंप्रेसिबल मटेरियल होता है, यानी कि जब जहां भी लैक्टोज हम लोग यूज करेंगे तो Tablet को डायरेक्ट कंप्रेशन से बना देते हैं हम लोग, ठीक। लेकिन इसी लैक्टोज से ही रिलेटेड एक रिएक्शन है, बड़ी इंपॉर्टेंट पूछी जाती है, उसे बोलते हैं Maillard reaction. It is very important, mark it as a very important question, बहुत पूछा जाता है। और पूछा क्या जाता है क्वेश्चन कि किसके किसके बीच होती है, तो जो अमीन कैटेगरी ऑफ ड्रग्स होती है जिसमें अमीनो ग्रुप होता है, और जब मैग्नीशियम स्टीयरेट, हम मैग्नीशियम स्टीयरेट अभी हम देखेंगे आगे लुब्रिकेंट के तौर पे, ग्लाइडेंट के तौर पे जब हम लोग इसको यूज कर रहे हैं, तो ये मैग्नीशियम स्टीयरेट का इंटरेक्शन होता है, क्योंकि अब जो दवा है एक्सिपिएंट के साथ इंटरेक्ट भी तो कर सकती है। आइडियली क्या होना चाहिए, there should not be interaction, but कभी कभी जो ड्रग्स होती हैं अमीन कैटेगरी ड्रग्स मैग्नीशियम स्टीयरेट के साथ रिएक्शन शो कर देती हैं और Tablet को डिसकलर कर देती हैं। मान लीजिए रेड कलर की Tablet आपकी बन रही थी बड़ी बेहतरीन सी, बट इसको डिसकलर कर दिया, ठीक है। तो हमें ये अमीन याद रखना कि अमीन कैटेगरी ऑफ ड्रग्स और मैग्नीशियम स्टीयरेट के रिएक्शन के साथ मेलार्ड रिएक्शन होता है। ये एग्जांपल बहुत ही है इंपॉर्टेंट है, इसको याद करके रखना। Next coming on the disintegrants. अब डिसइंटीग्रेंट का, अब इनका पहले तो आपको मकसद पता होना चाहिए। जब Tablet आप खाओगे तो Tablet टूटनी भी तो चाहिए, जब भी तो असर करेगी बॉडी में। तो इसको ब्रेक ब्रेकअप करने के लिए, डिसइंटीग्रेशन करने के लिए हम लोग डिसइंटीग्रेंट्स ऐड करते हैं, ठीक है। और ये कैसे काम करता है, जैसे ही आपकी Tablet पेट के अंदर गई, आपने ओरली माउथ से लिया, पेट के अंदर गई जीआईटी ट्रैक्ट में, वहां मीडियम जो है गैस्ट्रिक जीआईटी मीडियम वहां से टूट गई। अब देखिए ये नॉर्मल एग्जांपल जैसे alginic acid, carboxy methyl cellulose, cross povidone, guar gum, methyl cellulose, sodium alginate. देखिए यहाँ पे concept नहीं, यहाँ पे आपको इसको याद ही रखना पड़ेगा, जहां पे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होगी आपको बता दूंगा। जैसे ये एल्जिनेट है तो एल्जिनेट से सोडियम एल्जिनेट बीड्स बनाते हैं। बीड्स भी एक Tablet की तरह Dosage form है, छोटे छोटे बॉल्स आपको दिखेंगे ऐसे, ठीक है, वो बीड्स होते हैं। कंट्रोल रिलीज के लिए, सस्टेन रिलीज के लिए हम लोग बना लेते हैं। ये सोडियम लॉराइल सल्फेट जो होता है ये सर्फेक्टेंट बेसिकली होता है। तो आप जब टूथपेस्ट लगाते हो तो फोम कहां से जनरेट होता है, यही बंदा होता है। तो ये फोमिंग एजेंट भी है। देखो ये बंदा कहां कहां फिट हो रहा है, फोमिंग एजेंट के तौर पे भी काम कर रहा है, डिसइंटीग्रेंट के तौर पे भी काम कर रहा है। तो जो झाग आपको निकलता है मुंह में टूथपेस्ट करने के बाद, सोडियम लोराइल सल्फेट की वजह से होता है। सोडियम स्टार्च ग्लाइकोलेट, अब इसका ब्रांड नेम किसके तौर पे आता है, एक्सप्लोटैब। प्रोमोजेल नहीं होता, ये प्राइमोजेल होता है, स्पेलिंग आप सही कर लीजिए, प्राइमोजेल के नाम से होता है, ठीक है। क्रॉस कॉर्मुलोज, ये बड़ा इंपॉर्टेंट, इसको लिख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक्डिसोल के नाम से आता है। अगर एक्डिसोल आए तो समझ जाना कि क्रॉस कॉर्मुलोज सोडियम की बात कर रहे हैं। आज का सवाल यहां से कम पूछ के यहां से पूछ रहा है, ये जो है सुपर डिसइंटीग्रेंट्स यहां से पूछ रहा है। तो इसके एग्जाम्पल आप याद रखना, सोडियम स्टार्च ग्लाइकोलेट, इसको एस एस जी शॉर्टकट में, क्रॉस पोविडोन, क्रॉस कार्मोलोज सोडियम, ठीक है। ये चारों एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं। सुपर डिसइंटीग्रेंट्स कहां पे यूज होते हैं ये, जब आप कोई ऐसे टैबलेट्स यूज करते हो जो बहुत जल्दी ब्रेक हो, जैसे एस्पिरिन आप यूज करते हो तो डिस्प्रिन आती ब्रांड नेम से, बहुत जल्दी टूट जाती है, तो इफरवेसेंट बहुत जल्दी कॉज होता है वहां पे, ठीक है। सिट्रिक एसिड डाल के, बाइकार्बोनेट डाल के आप CO2 जनरेट करवाते हो, तो फिर CO2 कैसे मीडियम में जाने के बाद जनरेट हो जाती है और सुपर डिसइंटीग्रेंट उसमें डाला होता है, Tablet बड़े जल्दी टूट जाती है। Now coming on the lubricants, anti adherents, glidants, तीनों को समझेंगे, तीनों का मकसद क्या होता है। एक वर्ड आपको दिख रहा है लुब्रिकेंट्स, ये क्या करता है, रिड्यूस करता है friction during the tablet ejection between the walls of tablet, tablet की वॉल और वॉल्स ऑफ डाई कैविटी। जिस डाई में Tablet, देखो Tablet की डाई होगी ना, इसी में तो आके मटेरियल भरेगा और उसके बाद ऊपर से पंच आएगा, इसको प्रेस कर देगा। तो अब ये डाई वॉल में ना चिपके, इसीलिए लुब्रिकेंट हम लोग यूज कर रहे हैं। और एंटी एडहेरेंस क्या कर रहा है, स्टिकिंग को या एडहेशन को रिड्यूस कर रहा है पंचेज या डाई वॉल से भी, ठीक है, उसके फेसेस से। उसके अलावा ये जो ग्लाइडेंट्स होते हैं, ग्लाइडेंट क्या कर रहा है, फ्लो प्रॉपर्टी को बढ़ा रहा है। ग्रेनुलेशन जब आप करते हो तो फ्लो प्रॉपर्टीज को ही बढ़ाने का काम करता है। अब ग्लाइडेंट्स क्या होता है, पार्टिकल्स, जैसे ये पाउडर है तो उसमें कई सारे पार्टिकल्स होंगे, तो इन दोनों पार्टिकल्स के बीच जो एक पार्टिकल है दूसरा पार्टिकल, इन दोनों के बीच का फ्रिक्शन कम करता है ये, इसको बोलते हैं इंट्रा पार्टिकल। दो पार्टिकल्स के बीच इंटर होगा, एक पार्टिकल बीच इंट्रा, तो ये इंटर पार्टिकल, दो पार्टिकल के बीच इंटर पार्टिकल के फ्रिक्शन को कम करने की कोशिश करता है, ठीक है। थोड़ा सा concept आपको समझ में आया, अब इसके समझते हैं।
लुब्रिकेंट जैसे है, तो लुब्रिकेंट में आप याद रखो आपको बड़ा कॉमन सा है स्टीयरिक एसिड। जैसे ये नाम है ना स्टीयरिक एसिड, बिल्कुल एकदम 21 तोपों की सलामी दे देनी है बिल्कुल, कि लुब्रिकेंट जो है स्टीयरिक एसिड डेरिवेटिव्स लुब्रिकेंट के तौर पे हम लोग जनरली यूज कर रहे हैं। एक आइडिया, उसमें calcium stearate, magnesium stearate, stearic acid वाले डेरिवेटिव्स जितने भी है वो लुब्रिकेंट्स के तौर पे यूज हो रहा है। टैल्क में थोड़ा सा विवाद हो जाता है, टैल्क कभी-कभी लुब्रिकेंट के तौर पे भी होता है, ग्लाइडेंट के तौर पे होता है। तो मोस्ट करेक्ट आंसर होगा ग्लाइडेंट, लेकिन अगर लुब्रिकेंट भी ऑप्शन में तो आप लगा सकते हैं, ठीक है। Most correct answer will be glidant. Sodium lauryl sulphate, देखो सोडियम लॉराइल सल्फेट पीछे भी यूज हो रहा है तो यहां भी यूज हो रहा है। पीईजी पॉलीइथाइलीन ग्लाइकोल 4000 6000, अब इसकी ग्रेड होती है पीईजी 400 और एक होता है 4000। अब इनमें देखो स्टेट का फर्क होता है, ये जैसे सॉलिड में आ गया, जैसे लिक्विड में आ गया, तो ये सॉलिड लिक्विड दोनों में एग्जिस्ट करता है, डिपेंड करता है कि कितने ये कैटेगरी में है, किस कैटेगरी में है। So I think lubricant is now clear. Coming on the glidants, glidant की बात करते हैं। सो टैल्क कितना परसेंट हम लोग करीब यूज करते हैं, 5%। ये कंसेंट्रेशन आपको बहुत ज्यादा नहीं याद रखनी, बस थोड़ा समझ के लिए कि जैसे मान लो एक Tablet बना रहे हो तो Tablet में कितना डाला जाए, होती है ना बात कि कितना परसेंट टैल्क डाला जाए, तो एक आइडिया आपको होना चाहिए कि 5% के करीब टैल्क हम लोग डाल देते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि टैल्क ग्लाइडेंट का एग्जांपल है, ये पूछा जाता है। कोलॉइडल सिलिका, देखो उसमें स्टीयरिक एसिड डेरिवेटिव थे, यहाँ पे सिलिका है, तो सिलिका जैसे आ जाए तो यहाँ भी इक्कीस तोपों की सलामी दे देनी है आपको, बिल्कुल पता लगा देना है। और खास करके ये जितना भी सिलिका के मॉलिक्यूल ये ग्लाइडेंट की तरह यूज होते हैं। जैसे आपका हो गया colloidal silica, got the point. अब ये ब्रांड नेम इसका बड़ा इंपॉर्टेंट है, कैबोसिल, सिलॉइड, एरोसॉल। एरोसॉल तो नहीं नाम से होता है, एरोसिल के नाम से होता है, ठीक है। एरोसॉल तो एक डोसेज फॉर्म में हो जाएगा। कैबोसिल, सिलॉइड और एरोसिल के नाम से अगर आ जाए तो आपको समझ जाना है सिल, सिल से मतलब हो गया सिलिका, सिलॉइड का मतलब सिलिका, एस लगा हुआ है, ऐसे याद रखो। कैबोसिल, तो सिल जैसे लग जाए आपको सिलिका, और जैसे सिलिका याद आ जाए ग्लाइडेंट, सिलिका ग्लाइडेंट, और स्टीयरिक एसिड वाले लुब्रिकेंट, ये आपको याद रखने हैं। कुछ और ये थोड़ा सा एग्जांपल जो कम इंपॉर्टेंट है इनको याद रखिए, स्टार्च, मैग्नीशियम स्टीयरेट कभी कभी पूछ देते हैं, ठीक है। बाइंडर्स, बाइंडर्स की बड़ी जरूरत होती है। बाइंडर्स, अब Tablet मान लो हार्डनेस कैसे आएगी Tablet में, जब आप ग्रेनुलेशन करते हो तो कुछ बाइंडर्स आप यूज करके उसको वेट करते हो ग्रेनुल्स बनाने के लिए, तो जनरली उसमें नेचुरली गम्स हम यूज करते हैं। देखो अकेसिया भी एक गमी है, ट्रगाकंद भी एक गम की तरह ही है, ठीक है। अब यहाँ पे अकेसिया म्यूसिलेज आप यूज कर रहे हो, जिलेटिन यूज कर रहे हो, सुक्रोज सिरप यूज कर रहे हो, इथाइल सेलुलोज यूज कर रहे हो, कार्बोक्सी मिथाइल, आप कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज सोडियम यूज कर रहे हो, इसका ब्रांड नेम है निमसेल, ठीक है। ये कार्बोमर, जब आप जेल बनाते हो ना, जेल, तो जेल बनाने के लिए वन परसेंट जैसे जेल बनाना है तो आपने कार्बोमर वन परसेंट जेल बना दिया। जैसे नैनो पार्टिकल्स आपने बनाया तो नैनो पार्टिकल्स डायरेक्ट तो आप लगा नहीं लोगे, नैनो पार्टिकल्स को एक डोसेज फॉर्म में करना पड़ेगा, तो आपने जेल बनाया, जेल बनाने के बाद फिर उसको आपने यूज कर लिया। स्टार्च पेस्ट ये आपके दो परसेंट भी हो सकते हैं, पांच परसेंट भी हो सकता है, पंद्रह परसेंट भी हो सकता है, दस परसेंट हो सकता है, डिफरेंट डिफरेंट कंसेंट्रेशन हो सकती है। कुछ कलरिंग एजेंट भी हम लोग यूज कर देते हैं, फ्लेवर भी यूज करते हैं, स्वीटनर, जैसे Tablet है तो स्वीटनर हम लोग यूज कर देते हैं, च्यूएबल Tablet है तो उसमें हम लोग मैनिटॉल यूज कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए सवाल ये पूछा जाता है कितना percent, seventy two percent as sweet as sucrose, sucrose को रेफरेंस मान के उससे पूछा जाता है। अब सैकरिन है, सैकरिन को क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल स्वीटनर। मुझे बताइए, मान लीजिए जैसे आपने Tablet बनाई, ठीक है, कड़वी थी Tablet, आपने उसमें मैनिटॉल डाल दिया मीठा होने के लिए, या फिर सुक्रोज आपने डाल दिया। कोई डायबिटीज का पेशेंट है तो वो क्या करेगा, तो उसके लिए Tablet ही नहीं होगी, नहीं, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, आर्टिफिशियल स्वीटनर। आपको मीठा का एहसास तो दिलाएगा लेकिन ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ाए, बढ़ाएगा नहीं है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं आर्टिफिशियल स्वीटनर। लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम देखा गया कि ये कैंसर मॉलिक्यूल होते हैं, थोड़ा सा कैंसर कॉज करने की कोशिश करते हैं। ये एस्पार्टेम और सैकरिन दोनों आर्टिफिशियल स्वीटनर हैं। जो एस्पार्टेम होता है आप जब यूज करते हो तो पहले आपको बड़ा मीठा सा महसूस होगा, लेकिन थोड़ी देर बाद आपको बड़ा अजीब सा टेस्ट महसूस होगा, खट्टा महसूस होगा, सॉरी खट्टा तो नहीं होगा, कड़वा सा महसूस होगा आपको बिल्कुल, ठीक है। तो बिटर आफ्टर टेस्ट किसकी खास विशेषता है, एस्पार्टेम। ये सवाल पूछा जाता है आपसे। सैकरिन आर्टिफिशियल स्वीटनर, यही एक सवाल पूछ दिया जाता है। और ये कितने गुना स्वीट है आपसे सुक्रोज से। अभी आपको एक एग्जांपल दूंगा, आपको GPAT 2020 में पूछा हुआ सवाल 19-20 में, ठीक है। तो saccharin is 500 times sweeter than sucrose, और एस्पार्टेम कितना होता है आप बताइएगा क्वेश्चन कि how much time, 200 time कि 250 टाइम, आप बताइएगा कमेंट करके बिल्कुल कमेंट बॉक्स में। चलिए नेक्स्ट हम लोग ये प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको दिखाने के लिए किस तरीके सवाल, एक, एक डेमो मैंने आपको देने की कोशिश, देखो लिखा हुआ ना, relative sweetness of sucrose to saccharin, saccharin sucrose के कंपैरिजन में कितना है, तो वन इस टू हंड्रेड नहीं था, एलिमिनेट कर दिया आपने, वन इस टू टू हंड्रेड नहीं था, वन इस टू फोर हंड्रेड नहीं था, one is to five hundred, that will be the correct option. ये देखो GPAT 2020 में पूछा गया, नहीं विश्वास हो तो जाके देख लेना आप। It has been asked in GPAT 2020। Okay, so if you like our videos do subscribe the channel INNOVATORSADDA। और आपको बिल्कुल आ, ये घंटी वाली जो बटन है ना, आपको बिल्कुल ये प्रेस कर देनी ताकि जैसे वीडियो बने तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं फेसबुक पर, फेसबुक पर हमारा पेज है INNOVATORSADDA के नाम से, Instagram पे आप फॉलो कर सकते हैं क्योंकि उस पर छोटे-छोटे मैं जो है टेस्ट वगैरह डालता रहता हूँ, वो क्वेश्चन आपके कभी ना कभी एग्जाम में आ जाते हैं तो आपको याद रहेंगे। You can follow us on Twitter as well. उसके अलावा You Tube पर हम हैं ही। उसके अलावा ये जो आपको दिख रहा है Telegram channel, I have created the Telegram channel as well, वहां पे pdf notes आपको मिल जाते हैं और डेली मैं कुछ ना कुछ डालता रहता हूँ। तो उसमें जब भी आपको कोई भी एग्जाम दे रहे होंगे आप तो डेफिनेटली आपका नॉलेज इंप्रूव होने वाला है। तो फटाफट से आपको Telegram ज्वाइन कर लेना चाहिए INNOVATORSADDA के नाम से, ठीक है।
इस नाम से है। चलिए, तो thank you, thank you so much for patience, आपने वीडियो को देखा और उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत वीडियो पसंद आई होगी। बिल्कुल अपना कमेंट करिए और अच्छे सुझाव दीजिए, खराब भी सुझाव तो भी बताइए ताकि हम चीज़ों को जो है इम्प्रूव कर सकें। अगर कोई कमी भी है तो आप बिल्कुल हम उसको इम्प्रूव कर सकें। Thanks for watching, have a good day.